अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो Daraz Shopping Haul का पार्ट टू है। जिसने पार्ट वन नहीं देखा पहले वो जाके पार्ट वन देखा है। पार्ट वन का लिंक मैं ऊपर आइकन में भी डाल दूंगी वीडियो के, या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगी। तो ये सारी चीज़ें मुझे एक साथ रिसीव होनी थी, लेकिन इन्होंने बहुत ही डिले कर दिया है। ये जो पार्सल्स मुझे आज रिसीव हुए हैं, ये ऑलमोस्ट एक महीना हो गया ऑर्डर किए हुए और इन्होंने मुझे आज डिलीवर करवाए हैं। तो चलें वीडियो देखते हैं। तो यहाँ पर मैंने पहला जो पैकेज है वो ओपन कर लिया। इसके अंदर तीन चीज़ें थी। एक मुझे ट्रैवल किट मिला था और दो थे ज्वेलरी बॉक्स। पहले आप चीज़ें देख लें और प्राइस मैं आपको एंड में बताऊँगी। तो सबसे पहले हम ये ज्वेलरी बॉक्स ओपन करते हैं। ये काफ़ी जगह पे काफ़ी टाइम से मुझे नज़र आ रहा था, मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा था। मैंने कहा इसको मुझे बाय करना ही है, इसको एक पर्स में मुझे अपने रखना है यूनिवर्सिटी बैग में, ताकि मैं अपनी जो छोटी मोटी ज्वेलरी है वो इसके अंदर डाल सकूँ। तो मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा था, मुझे इसको ऑर्डर करना था और फिर मुझे एक रीज़नेबल प्राइस मिली तो फिर मैंने इसको ऑर्डर कर दिया था। प्रोडक्ट की क्वालिटी बहुत अच्छी है। सेल प्राइस में मैंने इसे बाय किया, लेकिन बिल्कुल भी ऐसा नहीं कि इसकी क्वालिटी गंदी है या डैमेज पीस है। बहुत ही अच्छी क्वालिटी में मिला है। सबसे अच्छी बात इसकी जो ज़िप है ना वो बहुत ही स्मूथ है। अभी मैं आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पर ये वाला जो सेक्शन है इसको रिमूवेबल है, इसको आप रिमूव कर सकते हैं। तो आपको ये भरा सेक्शन मिल जाएगा अपनी वॉच रखने के लिए या कुछ भी। अगर आप इस तरह नहीं रखना चाहते तो आप इस तरह पार्टीशन भी कर सकते हैं। आप जैसे चाहें इसको रिमूव कर सकते हैं और इसे यूज़ कर सकते हैं। मुझे बहुत अच्छा लगा ये। तो ये एक तो मैंने अपने यूनिवर्सिटी बैग में रखना ही रखना है, क्योंकि मैंने दो ऑर्डर किए थे। एक मैंने अपनी बहन को देना है और एक जो है वो मैंने अपने लिए ऑर्डर किया था। अब दूसरा दिखाते थे, दूसरा भी बिल्कुल सेम है, साइज़ में भी बिल्कुल सेम है, सिर्फ कलर हमने चेंज मंगवाया था। तो ये सी ग्रीन कलर में मैंने ऑर्डर किया था। फिनिशिंग इतनी नीट है ना, बिल्कुल भी नहीं लग रहा कि आपने सेल में इसको मंगवाया है। अच्छा, यहाँ पे मैं दोनों को कंपेयर कर रही थी कि साइज़ बिल्कुल सेम है, बिल्कुल भी कोई डिफरेंस नहीं है इसमें। अब हम इसको ओपन करते हैं। ये भी अंदर से बिल्कुल सेम था, जैसा इन्होंने पिक्चर में दिखाया हुआ बिल्कुल वैसा ही है। अच्छा, इसके भी पार्टीशन को हम रिमूव कर सकते थे और इन्होंने ये चीज़ पहले मेंशन की हुई है डिस्क्रिप्शन के अंदर कि ये जो पार्टीशन है ये रिमूवेबल है। तो मुझे बहुत अच्छा लगा ये और काफ़ी हैंडी सा है। इसमें आप अपनी छोटी मोटी ज्वेलरी डाल सकते हैं और इसको अपने पाउच में रख सकते हैं, तो आपकी ज्वेलरी इधर उधर नहीं होगी। तो मुझे एक ये ज़रूर चाहिए था, तो मैं काफ़ी देर से देख रही थी, इंस्टा के ऊपर देख रही थी, तो मुझे फाइनली दराज से मिला था ये। तो फिर मुझे बहुत अच्छी डील में मिला, तो मैंने कहा क्यों ना हम इसको अवेल कर लें। तो फिर मैंने इसको दो ऑर्डर कर लिए थे। तो यहाँ पे मैं आपको ज़िप दिखा रही थी कि कितनी स्मूथ है और फिनिशिंग बहुत अच्छी है, प्रोडक्ट की क्वालिटी बहुत अच्छी है। और ये भी नहीं कि इन्होंने सेल प्राइस में मुझे दिए तो थोड़ी चीज़ें होती है ना मिसिंग हो जाए, नहीं, जैसा इन्होंने दिया हुआ एग्जैक्ट वैसे ही प्रोडक्ट मुझे रिसीव हुआ है। तो ये मुझे दोनों प्रोडक्ट बहुत ही अच्छे लगे हैं और हाईली रिकमेंडेड, अगर कोई लेना चाहता है ना तो वो ले सकता है। अच्छा, नेक्स्ट प्रोडक्ट जो था वो ये ट्रैवल बॉटल सेट था इलेवन पीसीस का। बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। इसके अंदर ग्यारह पीस थे। सबसे अच्छी चीज़ मुझे लगी ये बैग के साथ आया था, तो आप इसी के अंदर अपना सामान वापस डाल के इसे ट्रैवल कर सकते हैं। जब आपने ट्रैवल करना होता है तो आप फुल बॉटल्स की बजाय इसके अंदर फिल करके इसे लेके जा सकते हैं। तो ये चीज़ अच्छी है काफ़ी। चलें अब देखते हैं इसके अंदर क्या क्या आया है।
तो यहाँ पर मैं ऑलरेडी आपको बता रही थी इसमें क्या है, लेकिन अब हम खोल के देखते हैं। तो सबसे पहले इसके अंदर से निकली है एक लोशन की बॉटल। तो पहले आप इसका साइज़ चेक कर लीजिए, तो ये इतना छोटा है। तो आप इसकी मेजरमेंट चेक कर सकते हैं, एक उंगली जितनी इसकी बॉटल है। तो यहाँ पर मैं आपको इसका साइज़ दिखा रही थी ताकि पूरी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को पता चल जाए। ज़्यादा बड़ी बोतल नहीं है क्योंकि कैमरे में हर चीज़ बड़ी लगती है वैसे। अच्छा जी, यहाँ पर इन्होंने इस तरह स्टॉपर लगाया हुआ था, इसको आप रिमूव करेंगे उसके बाद इसको यूज़ कर सकते हैं। तो ये लीक प्रूफ बोतल है, अगर आप इसके अंदर कोई भी डालते हैं लोशन या शैम्पू डालते हैं और उसके बाद आप इसको इस तरह लगा देंगे वापस तो ये लीक नहीं करेगा आपका। तो ये एक लीकिंग की जो प्रॉब्लम थी I guess वो सॉल्व हो गई है हमारी। अच्छा, इसके अंदर अब दो स्प्रे बॉटल्स थी, तो ये मैंने सबसे पहले निकाल ली है स्प्रे बॉटल। इसका साइज़ भी सेम ही है, ठीक है। मुझे इसके अंदर डालना है सैनिटाइज़र लिक्विड वाला, क्योंकि जब कोई सरफेस को साफ़ करना होता है तो आप उस पर स्प्रे कर सकते हैं। तो मैं काफ़ी देर से ऐसी कोई छोटी सी चीज़ ढूंढ रही थी जो मुझे मिल जाए, तो फाइनली मुझे एक छोटी सी स्प्रे बॉटल मिल गई है। और इसके अंदर से एक और स्प्रे बॉटल निकली थी। अभी मैंने इसमें डिसाइड नहीं किया क्या डालेंगे, लेकिन let's see क्या डालते हैं इसमें हम। अच्छा, इसके अंदर एक और लोशन की बॉटल थी, लेकिन ये थोड़ी डिफरेंट थी, कैप की तरह थी। आप उसमें शैम्पू भी डाल सकते हैं पहली वाली में, अगर चाहें तो आप इसमें भी शैम्पू डाल सकते हैं। It's up to you, आप इसको जिस तरह भी यूज़ करना चाहते हैं। तो कोई ऐसे हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, आप चेंज कर सकते हैं अपनी मर्ज़ी से। उसके बाद इसमें दो कंटेनर्स निकले थे, इसके अंदर आप अपनी क्रीम्स डाल सकते हैं, आई क्रीम डाल सकते हैं, डे क्रीम, नाइट क्रीम डाल सकते हैं। और एक चीज़ मुझे बड़ी अच्छी लगी, इन्होंने साथ में लेबल्स भी दिए थे, मैं आपको अभी दिखाती हूँ वो भी। तो बिल्कुल छोटे से कंटेनर्स हैं, ईजीली आपके पर्स के अंदर आ जाएंगे। अगर आप पूरा बैग नहीं भी लेके जाना चाहते तो ये छोटे कंटेनर्स डाल सकते हैं। साथ में इन्होंने एक स्पून दिया था, एक फ़नल थी और साथ में ये ड्रॉपर दिया था। तो काफ़ी अच्छा मुझे लगा, ये किट काफ़ी रीज़नेबल थी। और सबसे अच्छी बात तो मुझे इसकी प्राइस लगी, क्योंकि जब मैंने इसको इंडिविजुअली बाय करना चाह रही थी तो वो काफ़ी एक्सपेंसिव थी। तो यहाँ पे सारे लेबल हैं, इसमें देखें हैंड सैनिटाइज़र का भी है, तो ये वाला हम लगा देंगे स्टिकर। तो काफ़ी अच्छा लगा मुझे। तो ये थी ट्रैवल किट। तो मैं जब भी इसको यूज़ करूँगी डेफिनेटली आप लोगों के साथ इसको शेयर करूँगी। आप लोग मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर भी फॉलो कर लीजिएगा, लिंक जो है वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूँगी अपने इंस्टाग्राम का। और ये लास्ट में एक बैग था, मैंने बैग भी का आपको दिखा देती हूँ। तो ये चीज़ें थी सारी। तो अब आते हैं इसकी प्राइस के ऊपर। तो ये तीनों चीज़ें मुझे मिली हैं थर्टीन हंड्रेड में। फोर थर्टी थ्री एक ही प्राइस है। तो यहाँ पर मैंने दो ले लिए थे ज्वेलरी बॉक्स और एक ट्रैवल किट ले लिया था। काफ़ी अच्छी डील लगी मुझे, क्योंकि ये जो ज्वेलरी बॉक्स हैं मैंने इंस्टाग्राम के ऊपर भी देखे और दराज पे भी देखे, तो ये कुछ इलेवन हंड्रेड के मिल रहे थे, कहीं पे सेवन फिफ्टी के थे। तो फोर थर्टी थ्री के अंदर I guess अच्छी से क्वालिटी मिल रही है, बिल्कुल एग्जैक्ट वही प्रोडक्ट मिल रहा है लेस प्राइस के अंदर। तो मुझे ऐसा लगा वर्थ the price है, तो फिर मैंने इसे बाय कर लिया था। आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो आपने इसे लाइक करना है, नीचे कमेंट करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलें जी, अब अपना नेक्स्ट पैकेज देखते हैं। तो इसके अंदर से निकला था छोटा सा पर्स, ये मैंने मंगाया था कॉइन्स के लिए, लेकिन ये मल्टीपर्पज़ पर्स है, ज़रूरी नहीं कि आप इसमें खाली कॉइन्स ही रखें। तो सबसे पहले इसका साइज़ देख लेते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको सब चीज़ अपने हाथ के साथ मेजर करके दिखा रही हूँ ताकि आप लोगों को अंदाज़ा हो जाए कि पर्स कितना छोटा है।
अच्छा, प्रोडक्ट मुझे वैसे ही रिसीव हुआ है जैसा इन्होंने दिखाया था, पिक्चर्स में भी शोन था, बिल्कुल एग्जैक्ट वैसा ही है। प्रोडक्ट की क्वालिटी भी बहुत अच्छी है और मुझे काफ़ी अच्छा लगा। लेकिन एक चीज़ जो है मुझे अच्छी नहीं लगी वो थी कि इसकी प्राइस, क्योंकि ये मुझे मिला है फोर फिफ्टी का, तो मुझे ऐसा लगता है कि थोड़ा सा प्राइसी है ये, मतलब इतना छोटा सा पर्स है, ये अभी आपको पिक्चर में शायद बड़ा लग रहा होगा, लेकिन फोर फिफ्टी इस पर्स के लिए मुझे लगता है थोड़ा सा ज़्यादा हो गया। अब आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके बताएं कि फोर फिफ्टी इसकी प्राइस ठीक है या थोड़ा सा ज़्यादा हो गया। लेकिन खैर मैंने तो अब बाय कर लिया था, तो मैंने कहा आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ। एक चीज़ और आप लोगों के साथ मेंशन करूँगी, जो लिंक्स हैं वो यहाँ पर अभी क्लिक नहीं हो रहे क्योंकि मेरे सब्सक्राइबर अभी इतने ज़्यादा नहीं हैं। तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर फॉलो कर लीजिएगा, वहाँ पे मैं सबके लिंक्स लगा दूँगी और इंस्टाग्राम का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूँगी, या तो फिर आप अबाउट सेक्शन में जाके वहाँ पे भी क्लिक कर सकते हैं। चलें जी, अब अपना नेक्स्ट पैकेज खोलते हैं। तो ये हमारा I think last package है। इसके अंदर दो चीज़ें थी। सबसे पहले आप इसकी प्राइस देख लीजिए, एट सेवेंटी सिक्स में ये मुझे रिसीव हुआ था। इन दोनों चीज़ों की इंडिविजुअल प्राइस भी मैं यहाँ पे मेंशन कर दूँगी। तो एक मैंने मंगाया था मेमो पैड और दूसरा जो था वो डबल हाईलाइटर्स थे। तो चलें उनको देख लेते हैं आप। अच्छा, वैसे तो मैंने ये सारी चीज़ें मैंने एक महीना पहले ऑर्डर की थी, लेकिन इन्होंने मुझे बहुत डिले इसकी डिलीवरी दी है। अदरवाइज़ बाकी सब ठीक है, प्रोडक्ट बिल्कुल एग्जैक्ट वैसे ही आए हैं। अच्छा, काफ़ी लोग मुझे बोल रहे थे कि आर एच एस से मंगाओ क्योंकि उनके जो प्रोडक्ट्स हैं वो काफ़ी अच्छे होते हैं। तो फिर मैंने वहाँ से एक ये मेमो पैड मंगवा लिया था और साथ में डबल हाईलाइटर्स थे। तो अब हम उसे देख लेते हैं। मैं स्टिकी नोट्स और नोट पैड्स इस तरह छोटी वाली चीज़ें बहुत ज़्यादा मंगाती हूँ बुक मार्क्स के लिए, क्योंकि मुझे काफ़ी कुछ नोट करना पड़ता है। स्पेशली जब हम टेक्स्ट बुक रीड कर रहे होते हैं तो कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है तो मैं ऐसे स्टिकी नोट निकाल के उधर स्टिक कर देती हूँ और उस पर लिख लेती हूँ। तो काफ़ी मुझे ना यूज़फुल रहता है ये। या कोई मैं बुक रीड कर रही होती हूँ तो उसमें हम बुक मार्क के तौर पे यूज़ कर लेते हैं। अच्छा, ये वाला जो मेमो पैड मैंने मंगाया ना, ये स्टिक नहीं होता, मतलब इसका जो पेज है वो सेपरेट हो जाता है। तो इसको मैं अपने फ्रिज के साथ लगा लेती हूँ, कोई इंपॉर्टेंट बात लिख के कि मुझे याद रहे सुबह में। तो मेरे लिए तो ये बहुत ही यूज़फुल थिंग्स हैं, क्योंकि मुझे ज़्यादातर ऐसा होता है मैं हमेशा चीज़ें भूल जाती हूँ, तो फिर मैं इस तरह स्टिकी नोट्स पे या इस तरह के छोटे पैड्स के ऊपर लिख के ना इसे स्टिक कर देती हूँ। और इस जगह पे आपने स्टिक करना है जहाँ पे आपकी नज़र पड़े, ये नहीं कि आप बेड पे लगा दें और आप बाहर निकल जाएँ, ऐसे नहीं। मैं ज़्यादातर डोर्स पे लगा देती हूँ या फ्रिज पे, ताकि मेरी नज़र के सामने रहे। यहाँ पर मैंने नेक्स्ट पैकेज ना ओपन कर लिया। तो ये हाईलाइटर्स थे, ये डबल साइड था, एक साइड पे पॉइंटेड था और दूसरी साइड पे आप इसे हाईलाइट कर सकते हैं। इसके अंदर दो कलर अवेलेबल थे, मतलब दो सेट अवेलेबल थे। तो मैंने ये वाला सेट ऑर्डर किया था जिसमें थोड़े कलरफुल्स थे, दूसरा वाला जो था वो बिल्कुल ही पिंक टोन में था। तो यहाँ पर मैं सारे कलर से स्वेचेस करूँगी, मार्कन साइड से भी कर दूँगी और हाईलाइटर साइड से भी। तो आप सारे जो शेड्स हैं वो देख सकते हैं। वीडियो के अंदर जो कलर्स हैं वो थोड़े लाइट नज़र आ रहे हैं, लेकिन इतने लाइट कलर नहीं है। कोई नोट्स लेना होता है तब मैं अपना हाइलाइटर निकाल लेती हूँ, या बुक में कहीं मार्क करना होता है तो ये परफेक्ट रहते हैं नोट्स लेने के लिए और इस तरह मार्किंग के लिए। तो मुझे काफ़ी अच्छे लगते थे और मैं काफ़ी देर से कुछ लाइट कलर्स ढूंढ रही थी, वरना हमारे पास वो पिंक, येलो, ग्रीन और ब्लू कलर के ही हाईलाइटर्स हैं अभी तक। तो ये मुझे काफ़ी अच्छे लग रहे थे, तो फिर मैंने कहा इसे ज़रूर बाय करना चाहिए और ट्राई करूँ। तो मैंने कहा जब अच्छे निकल आए तो मैं अपनी <laughs> यूट्यूब फैमिली के साथ भी इसको ज़रूर शेयर करूँगी। आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आप लोगों को कैसे लगे हैं। इसकी जो प्राइस है वो मैं यहाँ पे लगा दूँगी कि कितने के मैंने ये बाय किए थे।
तो यहाँ पर मैंने सारे कलर के स्वैचेस कर लिए थे, मार्कर साइड से भी कर लिए थे और हाइलाइटर साइड से भी, ताकि जो है आपको प्रॉपर तरीके से पता चल जाए सारे शेड्स क्या हैं। असल में ये दो कलर्स में आते थे, जो दूसरा वाला था वो काफ़ी पिंक टोन में था और काफ़ी उसके लाइट थे सारे। यही वाला था जिसमें ग्रीन ब्लू पर्पल था, ये भी लाइट हैं लेकिन ये वाला मुझे ज़रा अच्छा लग रहा था तो मैंने कहा हम ये वाले को ट्राई देंगे। तो यहाँ पर मैंने सारे स्वैचेस मेमो पैड के ऊपर किए थे ताकि आपको पैड के बारे में भी बता दूँ। ये स्टिकी वाला नहीं था, ये ऐसे पेपर नुमा होता है, इसमें आप नोट्स ले सकते हैं, कोई रेसिपी लिख लीजिए, कोई इंपॉर्टेंट नोट लिख लीजिए या कुछ मैसेज लिख सकते हैं आप। तो ये सारा कुछ मैं स्टिक करके ना फ्रिज पे लगा देती हूँ। तो यहाँ पे मैं डिस्ट्रैक्ट हो गई अपने पौधों से, क्योंकि मेरे घर में ना बहुत गुलाब के पौधे उग रहे थे, लेकिन पता नहीं क्यों बड़े नहीं हो रहे, छोटे छोटे उग रहे और लेमन बहुत लगा हुआ था, तो मैंने कहा इसकी भी थोड़ी वीडियो बना ली जाए। चलें हम वापस अपनी शॉपिंग हॉल पे आ जाते हैं। तो ये मेरी छोटी सी शॉपिंग हॉल थी, आई होप आपको अच्छी लगी होगी। इस बैग के बारे में आपको क्या लगता है आप लोगों ने मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना है। मुझे लग रहा है मैंने थोड़ा प्राइसी बाई कर ली है, लाइक फोर फिफ्टी इतने छोटे से बैग के लिए मुझे लगता है ज़्यादा है। अपनी राय भी आप लोग मुझे नीचे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। तो ये सारी चीज़ें थी जो मैंने एक वीडियो में दिखानी थी, लेकिन डिले हो गई थी काफ़ी। खैर मुझे तो सारी चीज़ें बहुत अच्छी लगी थी, लेकिन सबसे ज़्यादा अच्छा मुझे ये मेमो पैड लगा। आप लोगों को क्या अच्छा लगा है आप लोगों ने मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ये आप लोगों की तरफ से थोड़ा सा मुझे ऐसे मोटिवेशन मिल जाया करेगी कि मैं और वीडियोस बनाया करूँ आप लोगों के लिए। आप लोग मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर भी फॉलो कर लीजिएगा, क्योंकि जब मैं ये बॉटल्स रिफ़िल करूँगी तो मैं वहाँ पर शेयर कर दूँगी आप लोगों के साथ। तो इंस्टा का जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी या फिर अबाउट सेक्शन में होगा, आप वहाँ से जाके मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो ये थी मेरी छोटी सी Daraz Shopping Haul की वीडियो। आई होप आपको अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी है तो आप लोगों ने मुझे ज़रूर बताना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।